नमस्कार, मैं हूँ सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. शक संवत 1945, विक्रम संवत 2080, आज सावन मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि और दिन शनिवार है। तदनुसार अंग्रेजी तारीख 19 अगस्त सन 2023। आज 19 अगस्त को हरियाली तीज का व्रत भी रखा जाएगा। हरियाली तीज के दिन भगवान शंकर और माता पार्वती की पूजा करने का विधान है। आइए सबसे पहले बढ़ते हैं दिन भर की सुर्खियों की तरफ। Haryana में जल्द होगी बीस हजार शिक्षकों की भर्ती, शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर ने की बड़ी घोषणा, बताएंगे पूरी अपडेट। Haryana के लाखों किसानों को बड़ी राहत, इस बैंक ने किया करोड़ों किसानों का ब्याज माफ, बताएंगे पूरी खबर। Haryana बोर्ड की सेकेंडरी व सीनियर सेकेंडरी की मार्च 2024 में होने वाली परीक्षा के लिए इस दिन से शुरू होंगे आवेदन। नूंह डीसी को राष्ट्रपति के नाम ज्ञापन सौंपा। सर्वजातीय हिंदू महापंचायत के प्रतिनिधिमंडल ने सत्रह मांगों का पत्र दिया, आंदोलन करने की दी चेतावनी। कैथल का चीका बस स्टैंड मॉडर्न बनेगा, पौने दस करोड़ रुपए बजट जारी हुआ। महिलाओं के लिए बेबी फीडिंग और एसी वेटिंग रूम भी बनाया जाएगा। किसानों की बड़ी चिंता, कपास की फसल पर मिलीबग का कहर, कीटनाशक भी बेअसर। फर्टिलाइजर बैग्स पर छपेगा पीएम मोदी का संदेश, किसानों से कम इस्तेमाल करने की अपील करेंगे। कंपनियों को भेजी गई है नई डिजाइन। साउथ अफ्रीका जाएंगे चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग, पीएम मोदी के साथ ब्रिक्स समिट में होंगे शामिल। अमेरिका, इजराइल और डेनमार्क में नया कोरोना वेरिएंट मिला, डब्ल्यूएचओ बोला ये तेजी से म्यूटेड हो सकता है, इसकी मॉनिटरिंग की जा रही है। होंडा की नई बाइक लीवो अठहत्तर हजार पाँच सौ रुपये में हुई लॉन्च, दस साल की वारंटी मिलेगी। तो वहीं बजाज प्लेटिना और स्टार सिटी प्लस से होगा सीधा मुकाबला। और अब खबरें विस्तार से। Haryana में कुछ दिनों से बारिश पर ब्रेक लगा हुआ है, कई दिनों से मौसम साफ बना हुआ है। इसी तरह कई इलाकों में अच्छी धूप भी खिल रही है और लोगों को उमस भरी चिपचिपाहट का सितम भी झेलना पड़ रहा है। हालांकि 20 अगस्त के बाद राज्य में एक बार फिर से मानसून सक्रिय होगा और बारिश होगी। वहीं चौधरी चरण सिंह Haryana कृषि विश्वविद्यालय हिसार के मुताबिक कृषि मौसम विज्ञान विभाग ने बताया है कि बंगाल की खाड़ी में एक कम दबाव का क्षेत्र बनने की संभावना से उन्नीस अगस्त यानी आज से ही हवाओं में बदलाव की संभावना है, जो पश्चिम से पूर्वाई नमी वाली हवाओं के प्रभाव से Haryana राज्य में उन्नीस अगस्त रात्रि से बाईस अगस्त के दौरान मौसम परिवर्तनशील तथा उत्तरी जिलों पंचकुला, अंबाला, यमुनानगर, कुरुक्षेत्र, कैथल, करनाल में कहीं-कहीं हल्की से मध्यम बारिश, परंतु दक्षिणी पश्चिमी जिलों महेंद्रगढ़, रेवाड़ी, झज्जर, गुरुग्राम, नूंह, पलवल, फरीदाबाद, रोहतक, सोनीपत, पानीपत में कहीं-कहीं बूंदाबांदी या फिर हल्की बारिश की संभावना जताई गई है। वहीं पश्चिमी जिलों सिरसा, फतेहाबाद, हिसार, जींद, भिवानी, चरखी दादरी में आंशिक बादलवाई व बीच-बीच में कुछ एक स्थानों पर छिटपुट बूंदाबांदी की संभावना जताई गई है। इस दौरान राज्य में दिन के तापमान में हल्की गिरावट आने की भी संभावना व्यक्त की गई है।
Haryana के नारनौल पंचायत भवन में ग्रीवेंस कमेटी की मासिक बैठक हुई, जिसकी अध्यक्षता बिजली मंत्री रणजीत सिंह चौटाला ने की। लेकिन इस दौरान मीटिंग में एक महिला ने खूब हंगामा किया। वह महिला बिजली बिल अधिक आने से परेशान थी। महिला ने मंत्री के सामने ही सुसाइड करने की बात भी रखी। इस पर भाजपा के जिला प्रधान ने कहा कि उसका बिजली बिल वे भर देंगे। वहीं डीसी मोनिका गुप्ता ने महिला से कहा कि धैर्य रखें, केवल सात हजार रूपए के लिए जान नहीं दी जा सकती। मंत्री ने महिला की शिकायत को गंभीरता से सुनते हुए अधिकारियों से कहा कि महिला की समस्या का समाधान कर दिया जाए। बता दें कि मीटिंग में रखे गए पंद्रह परिवादों में से ग्यारह परिवादों का मौके पर ही निपटारा कर दिया गया। नूंह हिंसा में बिट्टू बजरंगी पर एफआईआर के बाद उसकी गिरफ्तारी और विश्व हिंदू परिषद यानी वीएचपी के बजरंग दल से संबंध न होने के बाद Haryana में हेट स्पीच देने वाले बैकफुट पर आने लगे हैं। ऐसा एक मामला पलवल में हुई हिंदू महापंचायत के दौरान डिप्टी सिंह का भी है। नूंह के रहने वाले डिप्टी सिंह ने पहले विशेष समुदाय को लेकर आपत्तिजनक बातें कही। जब बिट्टू बजरंगी पर एक्शन हुआ तो उसने भी एक वीडियो जारी कर माफी मांग ली है। उसने कहा कि मेरे मुँह से अनजाने में गलती से ये सब निकल गई है, आगे ऐसा नहीं करूंगा। नूंह हिंसा में शामिल दंगाइयों को पकड़ने के लिए पुलिस का सर्च ऑपरेशन अभी भी जारी है। नूंह पुलिस ने तीन और आरोपियों को गिरफ्तार किया है। तीनों ब्रजमंडल शोभा यात्रा में हिंसा करने में शामिल थे। पुलिस इस मामले में अब तक 60 एफआईआर दर्ज कर चुकी है। वहीं 245 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। सोशल मीडिया पर अफवाह फैलाने वाले संबंधी 11 लोगों पर मामला दर्ज करके एक आरोपी को भी गिरफ्तार किया गया है। वहीं पुलिस हिंसा में शामिल कुछ आरोपियों की तलाश में यूपी और राजस्थान दोनों प्रदेशों की पुलिस के संपर्क में है। इस मामले में पुलिस की आठ टीमें आरोपियों की लगातार तलाश कर रही है। एसपी नरेंद्र बिजानिया का कहना है कि किसी भी आरोपी को बख्शा नहीं जाएगा। पुलिस लगातार धरपकड़ के लिए छापेमारियां कर रही है। जींद से हरिद्वार के लिए अब रात को भी सीधी बस सर्विस मिलेगी। रात को साढ़े नौ बजे जींद से सीधे हरिद्वार के लिए जा सकेंगे। फतेहाबाद डिपो की बस शाम छह बजे सिरसा से हरिद्वार के लिए चलती है। ये बस रात आठ बजे हिसार पहुंचती है। इसके बाद हांसी से होते हुए रात साढ़े नौ बजे जींद पहुंचती है। यहाँ से नौ बजकर चालीस मिनट पर बस रवाना होती है, जो कि पानीपत होते हुए हरिद्वार पहुंचती है। वापसी में ये बस अगले दिन हरिद्वार से ग्यारह बजकर चालीस मिनट पर चलती है, जो पानीपत होते हुए शाम पांच बजकर बीस मिनट पर जींद पहुंचती है। जींद से हरिद्वार की दूरी लगभग दो सौ साठ किलोमीटर है और किराया तीन सौ साठ रुपए लगता है। जींद से हरिद्वार के लिए पहली बस सुबह पांच बजकर पचास मिनट पर जींद बस स्टैंड से चलती है। इसके बाद दूसरी बस छह बजकर बीस मिनट, तो वहीं तीसरी बस सुबह आठ बजे हरिद्वार के लिए चलती है। कर्नाटक विधानसभा चुनाव 2023 में प्रभारी के रूप में कांग्रेस की शानदार जीत दिलाने वाले महासचिव रणदीप सिंह सुरजेवाला का कद बढ़ाया गया है। उन्हें पार्टी ने मध्य प्रदेश के प्रभारी की अतिरिक्त जिम्मेदारी सौंपी है, जिससे Haryana के गृह एवं स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज भड़क गए हैं। उन्होंने कांग्रेस नेता राहुल गांधी को इस मुद्दे पर घेरा है। गृह मंत्री अनिल विज ने ट्वीट कर लिखा कि हिंदुस्तान के लोगों को राक्षस कहने वाले कांग्रेस के नेता रणदीप सिंह सुरजेवाला को राहुल गांधी ने मध्य प्रदेश का प्रभारी बनाकर बड़ा तोहफा दिया है। उन्होंने कांग्रेस के लोगों को राक्षस बताने वाली मानसिकता पर मोहर लगा दी है। अनिल विज ने कहा कि बहुत जल्दी अंबाला छावनी एयरपोर्ट का कार्य शुरू होने वाला है। उन्होंने एयरपोर्ट का नाम अंबा एयरपोर्ट अंबाला छावनी रखने का भी प्रस्ताव रखा। अनिल विज ने कहा कि अंबाला का नाम अंबा देवी से लिया गया है।
प्रदेश के सरकारी स्कूलों के हालात सुधारने के लिए सरकार ने प्लान तैयार किया है। इसके लिए जल्द ही 11,000 टीचर्स की नियमित भर्ती होंगी। 9,000 टीचर्स Haryana रोजगार कौशल निगम यानी एचकेआरएन के तहत नियुक्त होंगे। वहीं स्कूलों में सुविधाएं बढ़ाने के लिए एक सौ अठानवे करोड़ रुपए जारी भी कर दिए हैं। शिक्षा मंत्री कंवरपाल गुर्जर ने कहा कि स्कूलों में जल्द ही ग्यारह हजार टीचर रेगुलर तो वहीं नौ हजार एचकेआरएन के तहत नियुक्त होंगे। Haryana के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने गुरुग्राम विश्वविद्यालय में आयोजित दो दिवसीय संयुक्त अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन के उद्घाटन सत्र में पहुंचे। उन्होंने कहा कि समाज की भलाई और पर्यावरण संरक्षण के लिए हरित प्रथाओं के उपयोग पर ध्यान देना बेहद जरूरी है। हरित ऊर्जा ही एकमात्र बेहतर विकल्प भी है जो भारत में सतत विकास को गति प्रदान करता है और इंडिया इस दिशा में उल्लेखनीय प्रयास कर रहा है। दुष्यंत चौटाला ने कहा कि हरित ऊर्जा की कीमत इतनी होनी चाहिए कि यह सभी के उपयोग के लिए उपलब्ध हो सके। डिप्टी सीएम ने Haryana के उचाना क्षेत्र के गाँव गुरुकुल खेड़ा का जिक्र करते हुए कहा कि इस साल नवंबर के अंत तक यह गांव राज्य का पहला पूर्ण रूप से सौर ऊर्जा वाला गांव होगा। उन्होंने कहा कि सोलर पावर सिस्टम लगने के बाद घरों में सोलर के माध्यम से ही बिजली की आपूर्ति की जाएगी और गांव बिजली के मामले में आत्मनिर्भर हो जाएगा। भाई बहन के अटूट रिश्ते और पवित्र प्रेम का प्रतीक राखी का त्योहार महज कुछ दिनों में ही आने वाला है। रक्षाबंधन इस बार 30 अगस्त को मनाया जा रहा है। त्योहार को लेकर बाजारों में काफी रौनक छाई हुई है। बाजारों में जहां एक तरफ एक से बढ़कर एक डिजाइन की राखियां बिक रही हैं, तो बुजुर्गों के लिए राखियां, चंदन, मोती और कई तरह की राखियां भी उपलब्ध हैं। राखी के त्योहार को आपके लिए और भी खास बनाने के लिए डाक विभाग ने खास तैयारी कर ली है ताकि बहनों के प्यार की प्रतीक राखियां भाइयों तक सुरक्षित पहुंचाई जा सके। जिन बहनों के भाई किसी न किसी कारणवश से इस त्योहार पर उनके साथ नहीं है, वह बहनें अपने भाई को डाक के माध्यम से भी राखी भेज सकती हैं। इस बार डाक विभाग ने यह तैयारी बेहद खास तरीके से की गई है। डिलीवरी के लिए विशेष वाटरप्रूफ कवर लगाए गए हैं। वहीं डाक विभाग में खास वाटरप्रूफ लिफाफे भी चलाए हैं, जिसमें राखी को कोई भी नुकसान नहीं होगा और वह ठीक तरीके से अपने भाई के पास पहुंचा पाएंगे। यदि आप भी इन दिनों हवाई सफर करने की प्लानिंग कर रहे हैं तो आपके लिए एक अच्छी खबर सामने आ रही है। बता दें कि स्पाइस जेट के बाद अब टाटा ग्रुप की एयरलाइन एयर इंडिया की तरफ से आपके लिए एक खास ऑफर लॉन्च किया गया है। इस ऑफर के तहत आप बेहद कम कीमत में ही टिकट बुक करवा सकते हैं, जिसमें आपको टिकट बुक करवाने पर तीस फीसदी तक छूट दी जा रही है। कंपनी की तरफ से इस बारे में ऑफिशियली ट्वीट कर जानकारी साझा की गई है। आप इस ऑफर के तहत बीस अगस्त तक ही टिकट बुक करवा सकते हैं। वहीं एयर इंडिया की तरफ से जानकारी देते हुए बताया गया है कि आप वेबसाइट और ऐप के जरिए टिकट बुक करवा पाएंगे। Haryana राज्य सहकारी अपेक्स बैंक यानी हरको ने राज्य के पांच लाख पच्चीस हजार सात सौ चौरासी छोटी जोत के किसानों को दिए गए ऋण पर एक हजार अस्सी दशमलव नौ छह करोड़ रुपए का ब्याज माफ कर दिया है। समय पर फसल ऋण चुकाने वाले किसानों को केंद्र की ओर से तीन प्रतिशत ब्याज में राहत मिलती है, जबकि Haryana सरकार की ओर से चार प्रतिशत की दर से ब्याज में भी राहत दी जाती है। अब प्रदेश के प्रत्येक किसान को ब्याज मुक्त फसली ऋण उपलब्ध करवाया जा रहा है, जिसे हरको बैंक बढ़ाने के लिए भी तैयार है। बैंक उन्हें दोबारा से फसली ऋण देने को भी तैयार है। बैंक के पास पैसे की कोई कमी नहीं है, लेकिन पिछले कर्ज का भुगतान जरूरी है। पूंजी की आवाजाही बनाने के लिए जरूरी है कि पुराने कर्ज चुकाएं। किसानों के लिए यह मुश्किल भी नहीं है, क्योंकि उन्हें इसके लिए ब्याज नहीं देना पड़ता है।
सावन महीने के शुक्ल पक्ष के तीसरे दिन हरियाली तीज का पर्व मनाया जाता है। इस दिन सुहागन महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र के लिए निर्जला व्रत रखती हैं। भविष्य पुराण में भी इस बात का जिक्र किया गया है कि हरियाली तीज का व्रत करने और इस दिन भगवान शिव जी और माता पार्वती की पूजा अर्चना करने से महिलाओं को अखंड सौभाग्य का आशीर्वाद प्राप्त होता है। अब की बार हरियाली तीज का व्रत उन्नीस अगस्त यानी कि आज है। इस दिन भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा की जाती है। पुरानी कथाओं के अनुसार देवी पार्वती की कठिन तपस्या से खुश होकर इसी दिन भगवान भोलेनाथ प्रकट हुए थे और पार्वती को पत्नी बनाने का वरदान भी भोलेनाथ ने दिया था। Haryana मुक्त विद्यालय की सेकेंडरी तथा सीनियर सेकेंडरी पूर्ण विषय फ्रेश कैटेगरी परीक्षा मार्च 2024 के लिए आवेदन फॉर्म भरने की तिथियां निर्धारित कर दी गई है। परीक्षार्थी बोर्ड की वेबसाइट पर दिए गए लिंक पर 21 अगस्त से लेकर ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। ऐसे परीक्षार्थी सेकेंडरी परीक्षा के लिए ग्यारह सौ पचास रुपए तथा सीनियर सेकेंडरी परीक्षा के लिए बारह सौ रुपए निर्धारित शुल्क के साथ इक्कीस अगस्त से तीस सितंबर तक बिना विलंब शुल्क सहित ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। इसके बाद परीक्षार्थी विलंब शुल्क सौ रुपए सहित एक से बीस अक्टूबर तीन सौ रुपए के साथ इक्कीस से दस नवंबर तथा एक हजार रुपए फीस के अतिरिक्त शुल्क के साथ ग्यारह से लेकर तीस नवंबर दो हज़ार तेईस तक आवेदन कर सकते हैं। बारिश न होने की वजह से गर्मी व उमस के बढ़ने के चलते कपास की फसल को मिलीबग बीमारी ने अपनी चपेट में ले लिया है। बीमारी के चलते 40 फीसदी कपास की फसल यानी कॉटन क्रॉप में मिलीबग बीमारी फैल चुकी है। अगर इसका उपचार समय रहते नहीं किया गया तो जल्द ही कपास की फसल को पूरी तरह से तबाह कर देगा। दूसरी तरफ किसानों ने अपने स्तर पर उक्त बीमारी से फसल को छुटकारा दिलाने के लिए कीटनाशक दवाओं का छिड़काव करना आरंभ कर दिया, लेकिन मिलीबग पर सभी तरह की कीटनाशक दवाएं बेअसर साबित होती दिखाई दे रही है। यह बीमारी इतनी खतरनाक है कि एक बार कपास के पौधे पर आने के बाद उसको धीरे धीरे खत्म कर देती है। पहले पौधे की टहनियां और उसके बाद पूरा पौधा सूखने लगता है। ऐसे में न तो पौधे पर टिंडा लगता है और न ही आगे कोई फूल आता है। अगर उस बीमारी पर कोई कीटनाशक दवा का प्रयोग भी करें तो इन कीटों पर दवाई भी बेअसर होती साबित दिखाई दे रही है, क्योंकि यह कीट अपने चारों तरफ सफेद रंग का पाउडर सा छोड़ता है और वह पौधे का रस चूसने के बाद उस पाउडर में छिप जाता है। उसी पाउडर में कीट अंडे भी देता है और उसके बाद इनकी संख्या में लगातार बढ़ोतरी होती जाती है। अगर जल्द ही इस बीमारी की रोकथाम नहीं हुई तो आने वाले समय में किसानों को कपास की फसल से हाथ धोने पड़ सकते हैं। हफ्ते के आखिरी कारोबारी दिन शेयर बाजार में गिरावट देखने को मिली। सेंसेक्स दो सौ दो अंक की गिरावट के साथ चौसठ हजार नौ सौ अड़तालीस के स्तर पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी की बात करें तो इसमें पचपन अंकों की गिरावट देखने को मिली है। यह उन्नीस हजार तीन सौ दस के स्तर पर बंद हुआ। वहीं एक डॉलर का रेट तिरासी रुपए सोलह पैसे के स्तर पर पहुंच गया है। वहीं दूसरी तरफ केंद्र सरकार आम चुनाव से पहले महंगाई नियंत्रित करने के लिए एक्शन में आ गई है। सूत्रों के मुताबिक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आने वाले हफ्तों में पेट्रोल की बिक्री पर टैक्स कम करने, खाद्य तेल और गेहूं पर आयात शुल्क कम करने जैसे बड़े फैसले ले सकते हैं। केंद्र सरकार के अधिकारी खाद्य और ईंधन की लागत में वृद्धि को रोकने के लिए विभिन्न मंत्रालयों के बजट से करीब एक लाख करोड़ रुपए फिर से आवंटित करने की योजना पर काम कर रहे हैं। आज खबरों बस इतना ही। देखते रहिए Haryana का सबसे बेहतरीन news channel C W B Hindi news. नमस्कार।